हलो श्टुएंस एक बार फिर से सागत आपको अपके अपनी यूटूब चैनल एश्टर गयान पर तो जैसे कि आप सो को पता ही है कि यहापर हम आपके लिए आपके लिए आपके सेकेंडेर मैस में यहापर आपके जो बुक चलती है रियन एनारेलिसस यानि वासर विशिटे समवरत समुच्चे यानि कलोड सेट उसके काफी इंपोटेंट थियोरम के उपर बात करेते हैं जिसमें से काफी बार ये उनिवसिटी एक्जाम में थियोरम पूछी जाती है और आज यहापर आपको हम यहापर बताएंगे ओपन जो आपका सेट है यानि विवरत तो आज की क्लास यहापर आपके लिए मोश इंपोटेंट होने वाली है तो आप इस क्लास को पूरा इंट जरू देखिएगा जिन इसके पर सेपरेट प्लेलिस्ट बना रहे है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा साथ में हम आपको लगातर वीडियो मे एक और बुक होती है आपके थर्ड पेपर में डाइनमिक्स यानि गति विग्यार उसकी भी हमने क्लासेस श्टार्ट कर चुके इंपोटेंस कोशन के उपर उन क्लासेस को भी आप देखते जाएगा उसके प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएग तो उसका यहाँ पर एक क्या केलाएगा वो आंतरिक बिंदू केलाएगा यदि एलफा का कम से कम एक सामेपी यानि नेबर हुड किस में विद्मान हो यानि अगर आपके इस एलफा का कम से कम एक आपके नेबर हुड यानि सामेपी अगर इस सैट में विद्मान होता है तो तो उसका क्या कहलाता है आंतरिक बिंदू कहलाता है यानि interior point कहलाता है तो यह आपर यह बात हो थी interior point यानि आंतरिक बिंदू पर फिर आता है हमारे most important topic विवरत समुच्छ यहाई ओपन सेट जिसके हम काफी questions करने वाले और काफी importance question करने वाले जो कि इसकी definition क्या होती है यदि किसे समुझचे S अगर आपका यहांपर subset याँए आपके समुझचे होता है R का S क्या है यहांपर हमारे set याँए समुझचे और R हमारे याँपर real number याँए वासिवी संगया तो इसका यह उपसमुझचे होता है का पर्तिय एक अव्यवट यहापर बिदु उसका क्या कहलाता है आंत्रिक बिन्दू हो तो यहापर आपका क्या होगा विवरत समुच्छ यहापर आपका कहलाएगा यहां पर इसके condition देख सकते हैं यहां पर इंगलिश में बता देते हैं if every point of any set S subset R is its interior point then S is called an open set अब यहां पर क्या होता है कि अगर आपका S एक विवरस समुच्चे है तो इसको क्या condition होती है कि यहां पर इसमें आप बता सकते हैं कि आपको S है वो बिलोंग करता है S में और आपको जो X clone है वो 0 से यहां पर greater than होता है इस condition में यहां पर आपको X minus X clone हो और जो X plus X clone है वो आपका यहां पर उप समुच्चे है यहां नि सबसेट होगा किसका S का यानि और समुच्चे का यहां पर subset यहां पर आपके होता ही है condition आपको याद रखनी है तो इसके उपर हमारी एक theorem आ जाती है जो कि मोश मोश important है और यह काफी बार university exam में पूछी गई है वो इसके इस साल आने की भी काफी ज़्यादा यहां पर chance बने रहते हैं तो आज के यहां पर आप जितनी भी classes होने और यह आपके लगातार अब यहां पर हम नेश्ट वीडियो में आपके लिए आपके लिए आपके जो countable और countable set है साथ में uncountable set है यानि गणने और उप गणने यहां पर समुच्चे उनके हम questions करेंगे हैं नेश्ट वीडियो में जो की काफी ज़्यादा इंप्रेटेंट होते हैं तो आप जितनी भी classes आती जाए होगी most important हो आपकी होती जाए तो आप एक भी class को miss मत कीजेगा हम आपके लिए अपर काफी मेहनत कर रहें तो आपको मेहनत करनी है और इन सभी class को पूरा जरू देखने हैं इनकी ज्यादा से ज्यादा प्रेक्टिस करने हैं तब यह आप एक exam में अच्छा है इसको यहाँ पर कर पाएंगे तो यहाँ पर आप थियोरम देख सकते हैं जो कि क्या विवरत समुच्यों के पटेक समुधाय का संग भी एक विवरत समुच्य होता है यानि दा यूनिन ऑफ एन अर्विट्री ओफेमिली ओफ ओपन सेट इसको यहाँ से देखेगा जैसे हमरे पिछली बार क्या होता था कि यहाँ पर समुच्यों के पतेक समुधाय का संग भी यहाँ आपके क्या होता है समुच्यों तो उस टाइप से यहाँ आपके विवरत समुच्य यानि ओपन सेट का पुछा गया है पिछली बार हमसे क्लॉस सेट का पुछा गया था इस वार हमसे यहाँ पर ओपन सेट का विवरत की थी तो आपको confusion नहीं होना इसमें आपको अच्छी तक से देख लेना है उसके वाद यहां पर आपके इंग्लिश में भी यहां पर आपके लिखा हुआ है अब यहां पर हम क्या करते हैं यहां पर आपके जो विवरत समुच्चों का प्रतिक समुदा यानि का संग यहां पर आपको एक मानना है तो हम क्या करते हैं यहां पर आपके S N है जिसमें S में विफbok में विरन करते हैं यानि नेटरल नमबर में विधमान होता है तो यहां पर हमारी है जो आपको एक्स पर चलता जाएगा यह पूरा ही आपका कैसा होता है विवरस समुझ्छा होता है यानि पूरा यह आपका के साically करके बताना है तो इसके लिए हम क्या करते है कि जो आपके समुझचे उन में से हम एक आवे एकस माले लेते हैं और उस एक्स को हम कहते हapo है कि वो एकस है वो आपका यूनियन एन में क्या करता है भिलोंग निए विदमान होता है हम नहीं आप यह माना धै, अगर यह इंटिरियर पॉइंट के आपको अभी definition बताईती है, तो उसके थुरू हम क्या किसकते हैं, कि X है, वो SN का क्या हो जाता है, आंतरिक विंदू, या या इंटिरियर पॉइंट हो जाता है, और जब ये इंटिरियर पॉइंट आता है, तो मैंने आपको open set है, या इंटिरियर पॉइंट के विवरस समुझचे कि या पर आपको definition में condition बताईती है, जब इसका या आंतरिक विंदू निकल जाता है, तो हम किए सकते हैं, या पर आपका उपसमुच्य होगा, या इसेन का या पर subset हो जाता है, और या पर ये भी किए सकते हैं, कि अगर X-X-Flone और X-X-Flone अगर आपका S-N का उप्समुचे हैंनी subset है तो यहापर आपके अच्छी तरह से जानते हैं कि S-N आपका किसका subset होता है यहापर आपके union S-N का subset होता है तो automatic यहापर आपके जो X-X-Flone और जो X-X-Flone है वो किसका यहाँ पर आपका उप समुच्छे ने सबसेट हो जाएगा Union SN का यहाँ पर सबसेट हो जाएगा यहाँ पर आप देख सकते यह condition आ चुकी है तो इसके थुरू हम क्या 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 सकते है यहाँ जो हमने शुरात में मानाता कि आपके X है वो किसमें बिलॉंग करता है Union SN में बिलॉंग करता है तो हम यहाँ पर क्या सकते है कि आपको जो X है वो Union SN का क्या निकल जाता है आंतरी की बिंदू यानि interior point हो जाता है और जब यहाँ पर आपकी interior point होता है तो इसके थूरू हम क्या किया सकते है कि आपको जी यूनियन है यूनियन ऐसे और वो क्या होगा एक विवरत समुच्चे होगा यानि ओपन सेट यहाँ पर निकल के आ जाता है आपने देखा है यह काफी सिंपल आपकी यह थियोरम थी है और काफी मोश मोश इंपरेंट यह थ तो यहाँ पर आप यह थियोरम देख सकते है इससे भी आप लगा लेज़िए का मोश मोश इंपरेंट यहाँ आने के चांस बने रहते हैं जो क्या ज्यादा को काई कोश्यन को यहांप को पूरा अंड तक जरू देखते रहेगा जितने भी हम ही आपके लाने वाले तो यहां पर यह कोश्यन को सर्विनिष्ट भी आपके क्या होता है एक विवरस समुच्य होता है यानि the intersection of a finite number of open set is an open set आपर हमने पिछली किलास में यहांपर क्या पढ़ाता हमने पिछली किलास में यहांपर समुच्चे के बारे में पढ़ाता यानि close set के बारे में पढ़ाता उसमें भी हमने यहांपर पेले संग यानि union के बारे में पढ़ाता पर सर्वनिष्ट यानि हमने intersection की बारे में पढ़ाता हूँ यहाँ पर हम ओपन सेट यानि वीवरस समुच्छी में भी पे ले हमने अभी संग यानि आपके union की theorem करी अब हम यहाँ पर सर्वनिष्ट यानि intersection की theorem कर रहे हैं तो यह आपके जो इतने भी हमने पिछली किलास में ब सबसे परिमिष्ट संग्या यहाँ पर दे रखिए यानि finance number दे रखिए तो हम यहाँ पर परिमिष्ट संग्या की यहाँ एक समुच्छे लेना होगा जो कि हम यहाँ पर क्या मानते हैं कि हैं आपर S1, S2, S3 जो चलता जाएगा आपके S1 तक वो एक क्या होता है आपके जो इना पर समुच्चे होता है यानि open headset होता है यहाँ यहाँ पर पूरे को वीवर ऌताने से पहले हम सबसे पहले क्या सिदह करेंगे कि इन में से दो मान लिजी आप S1 और S2 कि आपके S1 और intersection S2 विवरस समुझ होता है अगर ये दोनों आपके निकल जाता है तो इस प्रकार हम किया सकते हैं कि आपके जितने भी आपर S3, S4 यह आपर आपके जोई सीरीज चलते जाएए पूरी आपके क्या होता है विवरस समुझ होता है तो हमने यहापर दो सहमारे यहापर सैट यापर समुझ लिए S1 और S2 जिसको हमने यहापर क्या बताना है कि S1 intersection होता है S2 का तो हम यहापर मानते हैं कि जो S में से हम यहापर एक हमारे यहापर elements याणि अभियम मान लेते हैं जो कि क्या X है हम यहापर जब पिछली वाली थियोरम में हम जब करते थे पिछली समवर समुझे में तो हम आपर हम अलफा मानते थे चाहे तो हम आपर भी X मान सकते थे और यहापर हम X मान रहे चाहे तो आप इसकी जगह भी अलफा मान सकते हैं कोई टेंशन नहीं है तो हम यहापर क्या करते हैं X है वो आपका S1 intersection S2 में क्या करता है बिलोंग करता है यहापर आप देखेगा यह चीज हमने यहापर मानिए उसको हमें लाश्न में हमें पूरूफ करके बताना पड़ेगा कि आपका जो X है वो S1 और intersection S2 का क्या निकलना चाहिए आंतरिक बिंदू यान interior point निकलना चाहिए और जब वो आजएगा interior point हम आपर कह सकते हैं कि S है यहापर जो X है वो S1 intersection S2 का क्या आजएगा आपके विवरस समुच्च यानि open set आजएगा तो यहापर आपने देखा कि हमने यहापर क्या माने कि S है वो बिलॉंग करता है S1 intersection S2 में तो इस प्रकार से हमें यह भी कह सकते हैं कि X है वो S1 में बिलॉंग करता है और X है वो S2 में यहापर बिलॉंग करता है आपको definition बताईती तो आपके हमने कहा था कि आपके X flow है वो आपके greater than होता है 0 से तो इस condition का हमें आपर आंतरी बिंदू जब यह निकला है तो हम यह भी case हते कि आपको जब हमने S1 और S2 माना है तो यहापर क्या होगा X flow 1 और X flow 2 होगा जो किस से less than होगा किस से greater than होगा 0 से greater than होता है जब यह यह यहापर इस से greater than होता है तो हमारी यह condition आती है कि यहापर जो X minus X flow 1 है और X plus X flow 2 है वो किसका subset यान किसका उपसमुच्च होता है S1 का उपसमुच्च होता है और यहापर आप आप देखेंगे X minus X flow 2 और X plus X flow 2 है किसका यापर subset होगा यापर आपके किसका उपसमुच्य होगा S2 का यापर उपसमुच्य हो जाता है और यापर हम एक और condition मानते हैं यापर माना हमने कि आपके जो X belong होगा minimum होता है यानि आपके निविनितम होता है जिसमें आपके कौन डो elements होता है Solid 1 और एक्सलाव 2 यहां पर आपके विदमान होता है और जब यह जब यह विदमान होता है तो हम यह भी कहिए सकते कि ज्यूजिया कि आपके X minus X Known है और तो X plus X Known है वह किसका subset यानि वह किसका उपसमुच्छ होगा है यहां पर आपके X minus X Known 1 और X plus X दोनों का इंटर सेकशन है, वो यहां पर सैक्षन का क्या होगा? इसका उपसमुच्छ्य यहां पर हो जाएगा running? क्या कह सकते हैं कि x-x flown और x plus x flown है वो s1 और s2 intersection का यहाँ पर क्या हो जागा उप समुच हो गया है यहाँ सबसेट हो जाएगा जैसा कि यहाँ पर आप यह condition देख सकते हो जब यह condition आ जाती है आपके तो इसके विवरत समुच्च आ जाएगा यहाँ जब s1 intersection s2 विवरत समुच्च यहाँ उपन सेट हो चुका है तो इस परकार हम यह भी सिद्ध कर सकते हैं हम यह भी प्रूफ कर सकते हैं कि यहाँ पर आपको जो s1 intersection s2 का intersection होगा S2 intersection S3 का होगा और S3 यह चलता जाएगा और यह किसके intersection SN तक यहाँ पर यह चलता जाएगा और यह पूरा ही आपका कैसा निकल जाएगा विवरस समुच्चे आ जाएगा यह नहीं open set यहाँ पर निकल के आ जाएगा यह कोशन काफी important होता है तो आप इसके अच्छीता से practice कर लिजेगा उसके जाएगा हमारी जो नेश क्लास होने वाली है जो कि हमने आपको अभी बताई दीती कि आपके countable और uncountable यानि गंड़ने और up गंड़ने यहाँ गंड़ने यहाँ यहाँ पर आपके समुच्चे के बारे में होने वाली है जो कि काफी ज़्यादा important classes होने वाली है उनमें से कई कोशन ने युनिश्यती एक्जाम में पूछे जाते है तो नेश क्लास का लिंक आपको description में लिएगा से आप जरू देख लीजिगा आज क्लास साब को कैसे लेगी प्लीज कमेंट करके हर इस्ट्वेंस को जरू बताना है और इस वीडियो को लाइक करना ना भूले तो मिलते हैं शुड़े मैं तरते के लिए बढ़ते हैं